हेलो दोस्तो एक छोटा से न्यूज आप लोगों के लिए BIS यानि कि Bureau of Indian Standard का जो एक्जाम हुआ था दिसंबर के महीने में उसमें कुछ पदों के जो एक्जाम हुआ था उनके रिजल्ट आ चुके हैं यानि कि जो सारे जो अलग-अलग पोस्ट के लिए एक्जाम होते हैं सबके रिजल्ट तो नहीं आये हैं लेकिन उनमें से तीन पोस्ट जो हैं उनके लिए रिजल्ट आ चुके हैं ठीक है तो आप BIS की Official Website पे जा करके देख सकते हैं बाकि उन्होंने जो नोटिस जारी किया है ओभी मैं आपको एकबर दिखा देता हूँ देखिए यह आपका नोटिस है यहाँ पे लिखा है कि दिनांग 23 दिसंबर 2020 को संपन आलनाइन परिष्छा के अधार पर निम लिखित उमिद्वारों को 26 मार्च 2021 को पुरुआहन 9 बजे बाकि सब जो एड्रेस दिया हुआ है और यहाँ पे जो कंडिडेट शॉट लिस्ट किये गए हैं उनके नाम है यहाँ पे देखिए और उसके बाद यहाँ पे एक चीज और लिखा हुआ है कि साक्षातकार के लिए कॉल लेटर की अस्थाई रूप से चैनित उमिद्वारों को पहले ही भेजा जा चुका है और समबंदित से पेच्छा की जाती है कि वे कॉल लेटर में उपस्तित दस्तावेजों के साथ आए ठीक है तो बिसिक बात यही है कि यहाँ पे जो लोग सेलेक्ट हुए हैं उनको पहले ही मेल भेजा जा चुके है और उसमें बताया गया है कि आपको क्या क्या डोकुमेंट ले करके आना है ठीक है और यहाँ नीचे यह भी लिखा हुआ है कि 6 पदों के लिए कंप्यूटर अधारित ऑनलाइन परिशा का प्रडाम बाद में घोशित किया जाएगा जो बाकी जो पद बचे हुए है उसमें जो आपका SSS बगएरा वाला जो पोस्ट है तो उसके लिए जो रिजल्ट है वो बाद में आएंगे यही बात नीचे जो हैं इंग्लिश में लिखी गई है Shortlisted Candidate for Interview यहाँ पर आपका नाम और दिया हुआ है यहाँ पर एडरेस देख सकते हैं 23 दिसंबर 2020 को हुआ था और 26 मार्त 2021 को इसका इंटर्विव कराया जाएगा ठीक है Selected Candidate का लिस्ट है यह आपका Post of Assistant Directorate Administration and Finance उसके बाद दूसरा Post है आपका Assistant Directorate Administration and Finance for Legal और तीसरा जो है Assistant Directorate Library ठीक है यह सब चीज़े आपको दी गई है यहाँ से आप अपना देख सकते हैं इसका PDF में Telegram Group में डाल दूँगा वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Telegram जोइन करने के लिए आपको सिर्फ टाइप करना है Telegram पर जाके add the final touch ठीक है the final touch ओके वहाँ से आपको इसका PDF मिल जाएगा बाकी आप चाहें तो BIS के official website से जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है दोस्तों एक ही important इसमें यह है कि जो लोग पास हुए है इन पदों में उनको पहले ही mail भेश करके बताया जा चुका है कि आपको क्या क्या document ले करके आना है और नीचे साफ साफ लिखा हुआ है कि जो बचे हुए remaining जो post है जिनका result भी नहीं आया है जल्द ही उनका result घोशित किया जा सकता है बिल्कुल आप prepared रहें क्योंकि result जो है कभी भी आ सकता है ठीक है दोस्तों यही छोटी सी news थी जोटी से लिए अगली बड़ी में अतक पढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें जाहिंग तो